बच्छों को पिंपल्स बहुत होते हैं और लेडीज को भी जरासा आम खाया चेहरे पर फुन्सी निकलाई और किसी किसी को यहां काला हो जाता है किसी किसी को इधर काला हो जाता है फिर किसी किसी के तो जाईयां और हो जाती है पूरा वर्ल्ड का नक्सा बन जाता है बहुत खराब लगता है, तो ये एक तो ऐलवेरा जेल, ये ऐलवेरा जेल इतनी अच्छी चीज है, ऐलवेरा जेल को ऐसे चेहरे पर लगा दो, जहां फुन्ची है वहाँ इसको थोड़ा ऐसे, इसका एक ऐसे ही, जहां फुन्ची है वहाँ इसको ऐसे पीका सा लगा दिया इसका, र साथ दिन में से पूरह चेरा बढ़ हुआ फुनाशियों से ठीक हो जाता है, साथ दिन के अंदर, और जिनको रिंकल्स बहुत ज़्यादा है, और या ताग धबे और ब्लैक स्पोर्ट स्पोर्ट बहुत ज़्यादा है, वो ऐसे लगा करके इसको आजसे ही लिया, और ऐसे बन जाती है फेशल लगाते हैं आपको फेशल की भी जूरूत नहीं है आज कल तो पांच-पांच सो रुपैसे ले करके एक एक अजार रुपै का फेशल लगा देती हैं वैसे जो पुरानी माताएं बेहने उनको पता है चिरोंजी बादाम पकावा पपीता पकावा केला इनक चेहरे के तमाम रोग दूर हो जाते हैं बहुंच जादा चेहरा खराब हो गया हो ना तो एक कांती लेप आता है कांती लेप को एलवेरा के जैल में शहद में अथवा दूद में पपीता पकावा या केला कांती लेप को रात को लगा दो अथवा पाने में लगा के सो जाओ या एलिवेरा के जैल में लगा के सो जाओ रात को लगा के सो जाओ करीब 8-10 दिन में maximum 15 दिन में किसी किसी का तो चेहरा बच्चों का फुन्शियों से पूरा भर जाता है ये मैंने बताया आपको एलिवेरा ऐसे लगा लो सो साल तक आपका चेहरा ऐसे ही चमकेगा जैसे मा के पेट से पैदा हुए थे ये अलिवेरा जैल सकेन के प्रॉब्लम लेडिज की कोमन समस्या है आज कल उल्टी पुल्टी चीजे बहुत हो गई है आप लोग अच्छी चीजों का इस्तेमाल करो सकेन प्रॉब्लम्स लेडीज को बहुत जादा होती है